Hey guys, welcome back to your YouTube channel. मुझे पता है आप सभी के मन में examination Form को लेकर बहुत सारी क्वेरीज़ हैं और दो दिन से देखिए मैं आपकी क्वेरीज़ पढ़ रहा था, मैं वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था लेकिन नहीं बना पा रहा था because मैं दो दिन से आउट ऑफ स्टेशन था और इस वजह से मैं जो है आप लोगों को वो वीडियो प्रोवाइड नहीं कर करा पा रहा था। तो उसके लिए तो सबसे पहले आप लोगों से सॉरी मांगना चाहता हूँ यहाँ पर। आ, लेकिन हाँ, ये जो वीडियो है वो आपकी जितनी भी क्वेरीज़ हैं उन सभी का जवाब आपको दे देगी। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, आपकी हर एक प्रॉब्लम जो है इस वीडियो के अंदर मैं सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, या अभी तक अगर, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए पच्चीस हज़ार से ज़्यादा मेरे चैनल पर रिटर्निंग व्यूअर्स हैं, लेकिन सब्सक्राइब उनमें से सत्रह हज़ार लोगों ने ही कर रखा है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे जरूर क्लिक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। हम एक एक करके आपकी जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए ये ईमेल जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के जो एग्जामिनेशन ब्रांच है उनकी तरफ से आया है और ये हर एक स्टूडेंट जो DU का स्टूडेंट है उसके पास गया है। आप भी इसे जो है पढ़ सकते हो। आप अपना ईमेल वाला सेक्शन जो है जाकर एक बार चेक कर लीजिएगा, उसके अंदर आ, हर एक चीज़ जो है एक्सप्लेन की गई है। तो देखिए इसके अंदर बेसिकली DU ने जो है या फिर कह लीजिए एग्जामिनेशन ब्रांच ने मेंशन कर रखा है कि हम जो है नई वेबसाइट की तरफ बढ़ रहे हैं। मैंने जो प्रीवियस वीडियो बनाई थी कि कैसे आप जो है examination Form फिल कर सकते हैं, उसके अंदर आपको एक्सप्लेन किया था कि एक नया पोर्टल जो है वो DU की तरफ से लॉन्च किया गया है और बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई हैं। तो उसी का जो है ये कारण है कि स्टूडेंट्स को इस बार बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है। और अभी तक अगर हम बात करें तो लगभग अस्सी हज़ार बच्चों ने ही रजिस्टर किया है वहाँ पर जाकर, और अठारह से लेकर बीस हज़ार बच्चों ने ही अभी तक एग्जामिनेशन फ़ीस पे की है। तो यहाँ पर जो है एग्जामिनेशन ब्रांच की तरफ से ईमेल आया है स्टूडेंट्स को लेकर और जितनी भी उनकी प्रॉब्लम्स है उसको भी इसके अंदर सॉल्व किया गया है। जो सबसे पहली प्रॉब्लम है वो है आपकी लॉगिन रिलेटेड प्रॉब्लम्स। बहुत सारे बच्चों ने क्या किया है कि ईमेल आईडी अपनी रॉन्ग डाल दी है, अब वो उसे चेंज करना चाहते हैं लेकिन पोर्टल पे चेंज नहीं हो रहा हो पा रहा है, या फिर जो है उनके पास एनरोलमेंट नंबर नहीं है, तो उस सिचुएशन में वो क्या करे। देखिए यहाँ पे सात पूरे क्वेश्चंस जो है वो लिखे हुए हैं, आप इसे पढ़ सकते हैं। तो इसके अंदर में जो हमारा यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का एग्जामिनेशन ब्रांच है उन्होंने सिंपल सा कहा है कि देखिए आप कोई भी वैलिड ईमेल एड्रेस जो है वो आप यूज़ कर सकते हो रजिस्टर करने के लिए। दूसरी चीज़, अगर किसी बच्चे ने अपना ईमेल एड्रेस गलत भर दिया है तो वो जो है कॉलेज के Nodal officer से कॉन्टैक्ट कर सकता है और Nodal officer की लिस्ट जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से जाकर आप कॉलेज के हर एक कॉलेज के Nodal officer का नंबर मौजूद है, उनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, उनसे बात कर सकते हो कि आपका ईमेल आईडी जो है आपने रॉन्ग फिल कर दी है या कोई डिटेल्स आपने रॉन्ग फिल कर दी है या फिर आपका इनवैलिड डिटेल्स बता रहा है। तो कॉलेज के पास देखिए पोर्टल का एक्सेस है, वो आपका जो डिटेल्स है उसे रीसेट कर देंगे या फिर जो है उसे वो करेक्ट कर देंगे। तो आप जो है Nodal officer से इसको लेकर जो अगर प्रॉब्लम आ रही है तो ईजिली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे रॉन्ग बेसिक डिटेल्स, तो My DU portal is showing my incorrect date of birth. तो देखिए इसके अंदर कहा गया है कि जो कॉलेज है वो आपका लेटर स्टेज पे उस चीज़ को ठीक कर देगा। तो देखिए इस पूरे जो भी ईमेल आया है ना उसके अंदर मैक्सिमम चीज़ें यही है कि कॉलेज के पास राइट है, कॉलेज के जो है उसको ठीक कर सकता है, उसे रीसेट कर सकता है। और उसके बाद देखिए यहाँ पे कहा गया है कि many students have inform us that they were not getting OTP at the time of registration. बहुत सारे बच्चों के साथ ऐसा होता है। तो देखिए इसमें सजेस्ट किया गया है कि आप जो है अपना स्पैम फोल्डर जो होता है फ़ोन का, ईमेल एड्रेस का, उसके अंदर ज़रूर एक बार चेक करें। कई बार क्या होता है कि जो ओटीपी होता है वो स्पैम फोल्डर के अंदर जो है वो चला जाता है, तो एक बार उससे जो है ज़रूर आप चेक कर लीजिएगा। उसके बाद बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि हमारा भैया पेपर नेम मिसिंग है फॉर्म के अंदर से। तो देखिए इसको लेकर जो है आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, या फिर आपका जो यूनिक पेपर कोड है वो गलत हो गया है तो भी आपको चिंता की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ पर इनकी तरफ से क्या कहा गया है कि हमने कोशिश की है कि सभी को जो है जितने भी कोर्सेज है, जितने भी प्रोग्राम है, सबको अपडेट कर दिया जाए। लेकिन अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ पड़ रही है तो आप जो है अपने कॉलेज के Nodal officer को इन्फॉर्म कर सकते हैं और कॉलेज लेवल पर जो आपकी प्रॉब्लम है उसे सॉल्व कर दिया जाएगा। और एक चीज़ यहाँ पर मैं और ऐड ऐड करना चाहता हूँ कि इन केस यार कोई बच्चा गलत पेपर सिलेक्ट कर लेता है या फिर आ, वो पेपर सिलेक्ट करना भूल जाता है तो कॉलेज जो है वो ठीक कर दे कर देता था। पहले भी यही सिस्टम होता था कि कॉलेज जो है उसे ठीक कर देता था, अभी भी यही सिस्टम है कि कॉलेज के पास राइट है कि वो आपकी उस मिस्टेक को ठीक करता है, क्योंकि जब आपका कॉलेज के पास आपकी रिक्वेस्ट जाती है, आपका फॉर्म जाता है, तो वो भी एक बार चेक करते हैं कि इस बच्चे ने कौन से पेपर सिलेक्ट कर रखे हैं। आपको पता होगा कि आप अपना ऑप्शन फॉर्म भरते हैं तो उस डिटेल्स के साथ जो है मैच किया जाता है ताकि कोई जो है गलती यहाँ पे ना हो पाए। तो इस तरीके से जो है आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि wrong paper opted by student made a wrong entry and submitted the fee and form, how it can be corrected now. तो यहाँ पे आंसर में कहा गया है कि can be updated by the college. तो यहाँ पर कॉलेज की तरफ से अपडेट कर दिया जाएगा, लेकिन फिर भी आप एक बार Nodal officer को इन्फॉर्म कर दीजिएगा कि हाँ सर मेरी ये ये गलती है और मुझे ये आप जो है मेरी मिस्टेक को ठीक कर दीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हर एक प्रॉब्लम का जवाब अगर मैं कहूँ आप लोगों को तो Nodal officer को यहाँ पर कहा गया है। उसके बाद रॉन्ग क्रेडिट्स दिखा रहा है, कहीं पर जीरो जीरो क्रेडिट्स जो है वो दिखा रहा है, तो बच्चे पूछ रहे हैं भैया इसमें जीरो जीरो क्यों शो कर रहा है। तो देखिए ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, ये यूनिवर्सिटी और कॉलेज की प्रॉब्लम है, वो ठीक कर लेंगे। आपका जो मेन काम है वो है आपका examination Form फिल करना, ठीक है। तो उसके बाद जो है एक क्वेरी है स्टूडेंट्स की तरफ से कि जो स्टूडेंट माइग्रेट होकर गए हैं दूसरे कॉलेज में तो उनका पुराने कॉलेज का नेम जो है वो शो कर रहा है, तो then फिर आप जो है Nodal officer को इन्फॉर्म कर दीजिए, उनकी तरफ से वो चीज़ जो है वो ठीक कर दी जाएगी। और पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स को देखिए यहाँ पे कोई भी फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है, उनका फॉर्म जो है सबमिट हो जाएगा। उसके बाद जो है फेस टू फेस जो ये वहाँ पर आप लोगों को एफ टू एफ जो है ऑप्शन शो की जा रही है, तो उसको लेकर बच्चे बहुत ज़्यादा कंसर्न है। काफ़ी बच्चों का तो ये है कहीं भैया एग्ज़ाम जो है हमें ऑफलाइन बुलाकर तो नहीं दिया दिलवाया दिलवाया जाएगा फेस टू फेस में। तो देखिए इसका मतलब ये नहीं है, फेस टू फेस में जस्ट ये मान के चलिए कि आप रेगुलर के स्टूडेंट हो, तो इसलिए जो है एग्जामिनेशन और क्लासरूम जो है आपका फेस टू फेस होता है, तो वहाँ पे फेस टू फेस लिखा गया है। उसके बाद जो है एक और क्वेश्चन है स्टूडेंट्स की तरफ से, when registering through roll number the portal generates enrolment number which is different than issued by the college. तो यहाँ पर जो है आपका जो भी चीज़ है वो कॉलेज की तरफ से सॉर्ट आउट कर दिया जाएगा, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जो पूरा जो है यहाँ पे DU की तरफ से एक्सप्लेन किया गया है, हर चीज़ एक्सप्लेन की गई है। और इसको लेकर भी अगर आपको देखिए प्रॉब्लम कोई फेस करने पड़ रही है, examination Form नहीं पता चल रहा है कि कैसे भरना है, तो एक तो मैंने वीडियो बना रखी है कि स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको exam Form भरना है, वो देख लीजिएगा। अगर वहाँ से भी आपको अगर आ, समझ नहीं आता है तो आप जो है ये पीडीएफ फाइल पढ़ सकते हैं जो जो इस ईमेल एड्रेस के साथ अटैच करके DU ने हर एक स्टूडेंट को भेजी है। आप अपना ईमेल एड्रेस चेक कीजिए, आपके ईमेल एड्रेस पे भी ये ईमेल जो है वो DU की तरफ से आया होगा। बाकी वीडियो देख लीजिएगा तो आपको ईजिली चीज़ें समझ आ जाएंगी, क्योंकि मैंने पूरा प्रोसेस जो है वो करके दिखाया है। और फीस पेमेंट को लेकर जो प्रॉब्लम है वो स्टूडेंट्स को आ रही है, तो उसके लिए भी आप Nodal officer से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। पाँच सौ दस रुपये जो है वो फीस है आपकी एग्जामिनेशन फ़ीस, और वो आपको जो है यूपीआई या डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड के थ्रू आप जो है पे कर सकते हो। तो आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिली होगी। देखो अगर आपकी हेल्प हुई है तो आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को अपने फ्रेंड में ज़रूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video. For more videos don't forget to subscribe our YouTube channel.